लखनऊ के मोहनलालगंज सीट से बीजेपी सांसद कौशल किशोर की बहू ने आत्महत्या करने की कोशिश की है। कौशल किशोर की बहू अंकिता ने सांसद आवास पर अपने हाथ की नस काट ली। इसके बाद पुलिस आनन फानन में अंकिता को सिविल अस्पताल लेकर गई। इलाज के बाद अंकिता की स्थिति अब बेहतर है।
थाने पे आया था, मैंने उससे बात करने की कोशिश करी, मेरे से बात नहीं पाई। और थाने जब मैंने थाने पे पूछा तो उन्होंने सब एकदम साफ मना कर दिया कि आयुष यहाँ पे आए नहीं। लेकिन मेरे पास वीडियो भी था कि वो आया है वहाँ पे, उनसे बातचीत हुई। उसके बाद मैंने आयुष के पिताजी से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने बात नहीं करी और मैंने उनको मैसेज किया, वो मुझे ब्लॉक कर दिया।
इसके पहले बीजेपी सांसद की बहू ने सोशल मीडिया पर रोते हुए एक वीडियो जारी किया था। इस वायरल वीडियो में अंकिता ने रोते हुए पुलिस और आयुष के घर वालों पर गंभीर आरोप लगाए। वीडियो में अंकिता ने कहा, वह कब से इंतजार कर रही थी कि आयुष उनके पास आएगा। रविवार को आयुष महिला थाने पहुंचा था। आयुष से मिलने के लिए मैं थाने भी गई थी, लेकिन पुलिस वालों ने ये कहकर मना कर दिया कि वह आया ही नहीं है। हर कोई मिला हुआ है, आयुष थाने में ही था लेकिन नहीं मिला।
ठहरा रही हैं आत्महत्या करने के पीछे क्या वजह है?
क्योंकि मैं वही
क्योंकि अब वो तो प्रोसेस चल रहा है, जांच चल रही है, उसने अपने बयान आज दर्ज कराए हैं, है ना, तो जिम्मेदार ठहरा रही है, तो क्या आधार क्या है उसका?
जी बिल्कुल। आधार ये है कि भाई आप इतने दिन से गायब हो, आपको कुछ पता नहीं, मैं आपकी बीवी हूँ, पर वो ना मुझसे मुझको मुझसे कोई मतलब है किसी प्रकार का, ना ही उसने अभी तक मुझसे किसी प्रकार की कोई बातचीत करने की कोशिश करी है। मैं किराए के मकान मकान पर रह रही हूँ, मुझे समस्या हो रही है कई तरीके की, पर उस चीज़ को कोई उसको फर्क नहीं पड़ा है। काफ़ी प्रॉब्लम्स मुझे फेस करनी पड़ी, मुझे लोगों को जवाब देना, मैं किसको किसको जवाब दूँ, मैं कर चुकी हूँ।
अंकिता ने आगे कहा कि मैंने CM YOGI ADITYANATH से भी अपील की है, लेकिन कोई कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है। कोर्ट से भी मुझे उम्मीद नहीं है।
माननीय मुख्यमंत्री जी से भी मैंने अपील की थी कि इस चीज़ में आप कम से कम सही चीज़ सही निर्णय लीजिए, सही कार्रवाई करवाइए, पर मुझे नहीं लगता किसी प्रकार की कोई सही सही कार्रवाई कहीं भी करी जा रही है या फिर कोई तरीके की जांच ढंग से हो रही है। जब मेरी कहीं सुनवाई नहीं हो रही तो फिर जांच की तो बात ही आप छोड़ दीजिए।
तो अंकिता का कहना है कि ऐसी स्थिति बना दी गई जिसके चलते उन्हें मजबूरी में यह कदम उठाना पड़ा, क्योंकि राजनीतिक दबाव के चलते उनकी बात को न तो पुलिस प्रशासन के अधिकारी सुन रहे हैं न बाकी लोग सुन रहे हैं।
आपको बता दें, सांसद कौशल किशोर के बेटे आयुष ने तीन मार्च को एफ I R लिखवाई थी कि उन पर चंदन ने गोली चलाई है। पड़ताल में यह आरोप फर्जी निकला था। खुलासा हुआ था कि आयुष ने चंदन को फंसाने के लिए अपने साले आदर्श से खुद पर गोली चलवाई थी। इसके बाद आयुष फरार हो गया था। फिर इस मामले में आयुष, पत्नी अंकिता, चंदन और आयुष की मां विधायक जयदेवी के वीडियो वायरल हुए, जिसमें सब ने एक दूसरे पर कई आरोप लगाए थे। इस बीच ही आयुष ने गिरफ्तारी पर रोक लगाने के लिए याचिका दायर की थी। हमारे वीडियो को लेकर आपकी क्या राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा digital channel T V nine Bharatvarsh.
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे tv nine Bharatvarsh पर।